हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं education point official YouTube channel. आज के 10वीं क्लास के प्रथम वीडियो में हम लोग इतिहास 10वीं क्लास के सभी महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को कवर करेंगे। इस वीडियो में आगामी बोर्ड परीक्षा जो मैट्रिक का होने वाला है उसके सभी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो आइए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इतिहास वस्तुनिष्ठ प्रश्न का भाग वन का वीडियो की शुरुआत की जा रही है। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन पर आते हैं। बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? फरवरी 1917, नवंबर 1917, अप्रैल 1917, अप्रैल 1905। तो इसका जो राइट आंसर है नवंबर 1917। इसका राइट आंसर आपका है नवंबर 1917। अगले प्रश्न पर आते हैं। लाल सेना का गठन किसने किया था? लाल सेना का गठन किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर है ट्रॉट्स्की ने किया था, option number C. Question number three पर आते हैं, प्रश्न संख्या तीन पर। हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? ऑप्शन ए चीन, वियतनाम, लाओस, बी में हिंद चीन, वियतनाम, लाओस, सी में Cambodia, Vietnam, Laos, Cambodia, Vietnam, चीन, थाईलैंड। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस। प्रश्न संख्या चार पर आते हैं। अंकोरवाट का मंदिर, अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? Vietnam, Thailand, Laos, Cambodia. इसका राइट आंसर है आपका Cambodia. Now come to the question number five. Hind चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी क्या कहे जाते थे? फ्रांसीसी शासक वर्ग, कोलोन, जनरल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कोलोन। आइए अगले प्रश्न पर आते हैं। The history of the loss of Vietnam किसने लिखा? The history of the loss of Vietnam किसने लिखा? हो चो मिन्ह, फान बोई चाउ, कुआंग त्रियू। इसका राइट आंसर है option B Phan Boi Chau. Students, आप इन प्रश्नों को बोर्ड एग्जाम से पहले एक दो बार जरूर रिवाइज कर लें, क्योंकि 10वीं क्लास के बोर्ड एग्जाम के लिए ये सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और इसका भाग टू भी वीडियो देखना न भूलें। तो आइए कोई प्रश्न संख्या सात पर आते हैं। हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? Washington, Nixon, George Bush, Roosevelt. तो इसका राइट आंसर है निक्सन, ऑप्शन बी।
प्रश्न संख्या आठ पर आते हैं। होवा होवा आंदोलन, होवा होवा आंदोलन किस प्रकृति का था? होवा होवा आंदोलन किस प्रकृति का था? क्रांतिकारी, धार्मिक, साम्राज्यवादी समर्थक, क्रांतिकारी धार्मिक। तो इसका राइट आंसर है धार्मिक। अगले प्रश्न पर आते हैं। इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? इटली और जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? तो इसका राइट आंसर है यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं। यूरोप महादेश के अंतर्गत इटली और जर्मनी अभी आते हैं। प्रश्न प्रश्न संख्या दस पर आते हैं। फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी? हैब्सबर्ग, आलियार वंश, बुर्बो वंश, जारशाही। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए हैब्सबर्ग वंश के द्वारा। प्रश्न संख्या ग्यारह पर आते हैं। मेजनी का संबंध किस संगठन से था? लाल सेना, कार्बोनरी, फिलिकी, फिलिक हेटारिया, डायट। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी है कार्बोनरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? इंग्लैंड, रूस, ऑस्ट्रेलिया, परसा। तो इसका सही जवाब है Austria, option number C. Question number thirteen पर आते हैं। गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? सिपाही, किसान, जमींदार, नाविक। इसका राइट आंसर है नाविक था। गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था। आइए प्रश्न संख्या फोर्टीन पर आते हैं। जालवेरिन एक संस्था थी। जालवेरिन एक जो संस्था थी क्रांतिकारियों की, व्यापारियों की, विद्वानों की, पादरी सामंतों की। तो इसका राइट आंसर है व्यापारियों की संस्था थी। आइए प्रश्न संख्या पंद्रह पर आते हैं। रक्त एवं लौह की लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? मेजनी ने, हिटलर ने, बिस्मार्क ने, विलियम प्रथम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी बिस्मार्क ने। प्रश्न संख्या सोलह पर आते हैं। यूरोपवासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा है? जर्मनी, यूनान, तुर्की, इंग्लैंड। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यूनान। यूनान का साहित्य एवं ज्ञान यूरोपवासियों के लिए प्रेरणा का स्रोत रहा है। प्रश्न संख्या सत्रह पर आते हैं। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की एड्रियानोपुल की संधि किस देश के साथ हुई? तुर्की, यूनान, हंगरी, पोलैंड। इसका राइट आंसर है तुर्की।
के साथ हुई थी। राइट ऑप्शन इज तुर्की, ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या अठारह पर आते हैं। रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? ऑप्शन ए अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन बी अठारह सौ बासठ, ऑप्शन सी अठारह सौ तिरसठ और ऑप्शन डी अठारह सौ चौसठ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ इकसठ। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? 1923 गुरु गोल गोलवलकर ने, 1925 के वी हेडगेवार ने, 1926 चितरंजन दास ने और 1928 लालचंद ने। इसका सही जवाब है 1925 में राष्ट्रीय स्वयं सेवक सेवक संघ की स्थापना हुई थी, के बी हेडगेवार ने इसकी स्थापना की थी। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या 20, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के दौरान दी गई? बारदोली, अहमदाबाद, खेड़ा, चंपारण। इसका सही जवाब है बारदोली आंदोलन के दौरान सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। प्रश्न संख्या 21 पर आते हैं। रंपा विद्रोह कब हुआ? रंपा विद्रोह कब हुआ? 1916, 1917, 1918, 1919 में। तो सही जवाब है इसका 1916 में रंपा विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस में जार का अर्थ क्या होता है? पीने का बर्तन, पानी रखने का मिट्टी का पात्र, रूस का सामंत, रूस का सम्राट। तो इसका सही जवाब है रूस का सम्राट। रूस के राजा को रूस का सम्राट, रूस का राजा को जार कहा जाता था। तो उस हिसाब से यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है ऑप्शन डी है, रूस का सम्राट। अगले प्रश्न पर आते हैं। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में, जर्मनी में, इटली में, रूस में। कहाँ हुआ था? तो इसका सही जवाब है आपका कार्ल मार्क्स का जन्म जन्म ऑप्शन नंबर बी जर्मनी में हुआ था। प्रश्न संख्या 24 पर आते हैं। साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ? रूस, जापान, चीन, क्यूबा में। सही जवाब है इसका रूस में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। वार एंड पीस किसकी रचना है? Karl Marx, Tolstoy, Dostoevsky, Engels. इसका राइट आंसर है टॉल्स्टॉय का वार एंड पीस लिखा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। तो इसका सही जवाब है option B. Question number twenty six पर आते हैं। गदर पार्टी की स्थापना किसने और कब की? गुरुदयाल सिंह 1916, चंद्रशेखर आजाद 1920, लाला हरदयाल 1913 में, या सोहन सिंह भाखन 1918 में। तो इसका सही जवाब है लाला हरदयाल ने 1913 ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना की थी। Now come to the next question, Jallianwala Bagh हत्याकांड किस तिथि को हुआ? 13 अप्रैल 1919, 14 अप्रैल 1919, 15 अप्रैल 1919, 16 अप्रैल 1919। तो जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। तो इसका राइट आंसर है option A. Now come to the question number 28, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? सितंबर 1920 कोलकाता, अक्टूबर 1920 अहमदाबाद, नवंबर 20 फैजपुर, दिसंबर 1920 नागपुर। तो इसका आपका सही जवाब जो है दिसंबर 1920 नागपुर में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पास हुआ था, मीन्स दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में। तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी है, दिसंबर 1920 नागपुर। आइए come to the next question, अगले प्रश्न पर आते हैं। भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ? 1920 तुर्की, 1920 अरब, 1920 फ्रांस, 1920 जर्मनी। तो भारत में जो खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था 1920 में तुर्की देश के शासक के समर्थन से हुआ था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1920 तुर्की। प्रश्न संख्या 30 पर आते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ? 1920 भुज, 1930 अहमदाबाद, 1930 दांडी, 1930 एल्बा। तो इसका सही जवाब है 1930 दांडी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और आज के इतिहास के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के सभी महत्वपूर्ण जो प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं उसका सबसे अंतिम सवाल पर आते हैं और इसका भाग टू अगले वीडियो में दिया जाएगा। तो प्रश्न संख्या 31, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? 1929 लाहौर, 1931 कराची, 1933 कोलकाता, 1937 बेलगांव। तो इसका सही जवाब है 1929 लाहौर। लाहौर के वार्षिक अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पास किया गया। तो इस प्रकार से पार्ट वन का सभी महत्वपूर्ण वीडियो, सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर कवर किया गया। आप इसको परीक्षा से बोर्ड एग्जाम, दसवीं के बोर्ड एग्जाम से पहले एक दो बार अवश्य रिवाइज कर लें। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और आपके बोर्ड में आने वाले हैं।
तो स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, कमेंट्स करें, कमेंट्स सेक्शन में लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, क्योंकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपको मिले अगर कोई भी नया वीडियो डाला जाए तो। तो thanks for watching this video.